देरसाम भागलपूर के लोधिपूर थाना च्छेतर के चकधरिया गाउं में कलेक्शन कर भारत फिनांस कंपणी के बाइक में रखे गए एक लाग 95,800 रुपया उचको के दोवारा उरा लिया गया मामले में भारत फिनांस कंपणी के कर्मी सुनु कुमार ने लोधिपूर थाना में अग्याद के खिलाप आविदन दिया है भारत फिनांस कंपणी के फिल्ड अफसर सुनु कुमार ने बताया कि फिल्ड का काम काफी जोखम बड़ा है पहले इतना भय नहीं रहता था पैसा लेकर आने जाने में डर लगता है सक धरिया में एक मीटिंग के दौरान भगदर मज गई लोगों ने एक सूर में कहा कि पैसा नहीं देंगे वहीं इस भगदर के दौरान कुछ अपरादिक तत्वों ने मेरे मोटर सैकिल से एक लाग 95,800 निकाल लिए वहीं इस मामले को लेकर प्लीस चान मिन में जूट गई है हर दो सब्ता पहले भी पैसा नहीं दिया था पिसले सब्ता भी नहीं दिया है और कल भी पैसा नहीं दे रहा है किस कंपणी के हो तुम भारत फैनांस भारत फैनांस कौन पैसा नहीं दे रहा है काजल खातून वह चार सदसे के नाम से और पैसा उठाई वी है अच्छ वहीं से पैसा निकाल लिया कहाँ पर चक्तरी आगा हम देखे हो पन निकाला है नहीं वहाँ पर बहुत भीट था और हमारे जो सजयोगी थे उस पूरा हावी हो गया कि हम तुम पैसा नहीं देंगे दोनों में जंजर्चुने लगा हम काड़ी के पास में ठड़ेते और उसको बचा है एक लाग पनचानवी हजार आठसो कुछ इंपा था उसका रिसीविंग तो होगा यहां से पैशा उठाया होगे जी सर एक लाग पनचानवी हजार का किया नाम है तुहारा नम सामी पुमारा क्या फिल्ड अफसर हो जी सर कहां कि रहने वाले हो पुर्णिया जिला अभी अब हर खबर पर होगी हमारी नज़ार पल पल पदलती देश और दुनिया की हर खबर पाईए सीधा अपने मोबाईल पाईए सीधा आपने मोबाईल पाई ऐसे ही खबरों के लिए करें सेट 24 लाइब को सब्सक्राइब साथ ही साथ दिये गए बेल आइकन को भी दबाएं थैंक यू